तो आज आपके लिए लेके आया हूँ सैमसंग का कमाल का स्मार्टफोन A33 5G। इसकी डिजाइन देख सकते हो भाई साहब कितनी प्यारी है। दोस्तों आज मैं इस वीडियो में इसके एक मजेदार Hidden Features बताने वाला हूं जो शायद ही आपको पता होंगे। अगर इस मोबाइल को खरीद लिया या फिर खरीदने की सोच रहे हो तो इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक ध्यान से देख लेना। ये वीडियो आपके लिए काफी ज्यादा यूजफुल होने वाली है। फटाफट से करते हैं स्टार्ट। दोस्तों इस तरीके से स्लाइड करते हो तो आपके सामने ये गूगल डिस्कवर आ जाता है। इसका नुकसान क्या है, यहाँ पर गलत फोटोज वगैरह आ जाती है जब अपन इसमें नेट यूज कर रहे होते हैं। तो आप इसको हटाना चाहते हो तो सिंपली इस तरीके से पिच करना है और आपके सामने सेटिंग आएगी, इसके ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पर देख सकते हो add media page to home screen, इसको सिंपली यहाँ पर ऑफ कर देना है। अब आप देखोगे यहाँ से गूगल डिस्कवर हट चुका है। इसके अलावा दोस्तों इस स्मार्टफोन की बड़ी डिस्प्ले है। आप सिंपली चाहते हो कि इसको इस तरीके से लैंडस्केप मोड में यूज करें, भाई काफी मजा आ जाएगा डिस्प्ले का। तो इसके लिए भी सिंपली आपको टैप करके रखना है और सेटिंग के अंदर जाना है। यहाँ पर जाने के बाद में नीचे देखने को मिलेगा रोटेट टू लैंडस्केप मोड, इसको ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद में आपको सिंपली बैक आ जाना है। अब आप देखोगे आपका स्मार्टफोन इस तरीके से यूज कर पाओगे लैंडस्केप मोड में, जो भाई एक बड़ी डिस्प्ले की काफी बेहतरीन फीलिंग आने वाली है। गाइज अब मैं आपको बताने वाला हूं इस स्मार्टफोन में कॉल रिकॉर्डिंग को ऑन कैसे किया जाता है और कॉल रिकॉर्डिंग होने के बाद में कहां पर देखा जाता है और भी डायलर में एक मजेदार सेटिंग्स बताने वाला हूं। तो सिंपली आपको थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करना है और सेटिंग के ऊपर क्लिक करना है। अब आपके सामने यहाँ पर देखने को मिलेगा रिकॉर्ड कॉल्स, इसके ऊपर क्लिक करना है। अब आप चाहते हो कि आपके स्मार्टफोन में ऑटो कॉल रिकॉर्ड हो तो इसको ऑन कर देना है, सिंपली कंफर्म करना है। फिर यहाँ पर आप देखना चाहते हो कि हमारे स्मार्टफोन में कौन कौन सी रिकॉर्डिंग हुई है, तो सिंपली यहाँ पर रिकॉर्ड कॉल्स के ऊपर जाकर यहाँ पर अलाउ कर देना है। अब आप यहाँ पर ऑडियो फाइल के अंदर रिकॉर्डिंग कॉल्स जो हमने रिकॉर्ड की वो देख सकते हो। इसी के अंदर आपको यहाँ पर देखने को मिलता है शो नोटिफिकेशन आफ्टर रिकॉर्डिंग। जब आपने किसी का कॉल करके एंड कर दिया तो यहाँ पर आपके स्मार्टफोन में रिकॉर्डिंग हुई है उसका नोटिफिकेशन आ जाएगा कि इस कॉलिंग पर आपकी रिकॉर्डिंग हुई है। गाइज इस मोबाइल में आप कोई भी ऐप को हाइड करना चाहते हो तो सिंपली आपको होम स्क्रीन पे टैप करके रखना है और सेटिंग के ऊपर क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पर नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पर देखने को मिलेगा hide apps on home screen and app screen. तो यहाँ पर आप किसी को भी हाइड करना चाहते हो उसके ऊपर क्लिक कर दीजिएगा। अब ये वाला ऐप हाइड हो चुका है। अगर आपको हाइड ऐप देखना तो यहीं पर आकर देख सकते हो। अगर इसको वापस माइनस के ऊपर क्लिक करोगे तो ये अनहाइड हो जाएगा। लेकिन इससे भी मजेदार चीज बताने वाला हूँ। सिंपली आपको आना है बैक और यहाँ पर मिलता है कॉल बैकग्राउंड, इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में देखोगे दोस्तों आपके स्मार्टफोन में जो भी बैकग्राउंड में कॉलिंग वगैरह होती है तो आप उसके कॉलिंग के नीचे यहाँ पर ये वाला बैकग्राउंड सेट कर सकते हो। और यहाँ पर नीचे देखने को मिल जाता है use video sound as ringtone, यानी रिंगटोन के साथ में इस वीडियो का भी इफेक्ट डालना चाहते हो साउंड का तो ये इसको ऑन कर देना है। लेकिन एक चीज कमाल की दोस्तों, यहाँ पर आपको बैक आना है और यहाँ पर आप बैकग्राउंड के ऊपर क्लिक करना, यहाँ पर आपको प्लस के ऊपर टैप करना है। अब आप चाहते हो कि यहाँ पर हमारी खुद की वीडियो लगानी है तो आप अपने स्मार्टफोन के कैमरे से शूट करके यहाँ पर अपनी खुद की वीडियो फोटो वगैरह लगा सकते हो, या फिर किसी का भी कॉल आता है तो उसकी फोटो या वीडियो को भी सेट कर सकते हो। इसी के अंदर आपको बैक आने के बाद में यहाँ पर नीचे देखने को मिलता है आंसरिंग एंड एंडिंग कॉल्स, इसके ऊपर क्लिक कर देना है।
दोस्तों आपने आईफोन में देखा होगा जब भी किसी का कॉल आता है तो उसका नाम है जो नाम स्पीक करता है, नाम बोलता है कि इसका कॉल आया है, तो आप इस पर रीड कॉलर नेम को यहाँ पर ऑन कर दोगे तो आपके नंबर में स्मार्टफोन में जिसका भी नंबर सेव होगा उसका नाम स्पीक करेगा कि इसका कॉल आया हुआ है। यहाँ पर मिलता है आंसर ऑटोमेटिकली कॉल, इसको ऑन कर देना है। अब मैं इसका बताता हूँ क्या फ़ायदा है। जैसे हमने यहाँ से ब्लूटूथ या फिर एयरफोन ब्लूटूथ वाले कनेक्ट कर रखे हैं स्मार्टफोन से और बाइक पर चल रहे हैं, तो आपका स्मार्टफोन जेब में है, आप इसको निकालना नहीं चाहते और आंसर ऑटोमेटिक कॉल करना चाहते हो, तो यहाँ पर आप देख सकते हो आफ्टर टू सेकेंड, तो यानी दो सेकंड के अंदर कॉल अपने आप अटेंड हो जाएगा, अपने आप उठ जाएगा। इसमें आप यहाँ पर टाइम भी सेट कर सकते हो और कस्टम टाइम भी सेट कर सकते हो कि यानी कि कितनी देर में ये उठना चाहिए। अब इसी के अंदर बैक आने के बाद में press volume up to answer call. जैसे कि दोस्तों आप चाहते हो कि किसी का कॉल आता है तो आप यहाँ पर वॉल्यूम वाले बटन को दबाते हो, वॉल्यूम अप वाले बटन को, तो अपने आप कॉल अटेंड हो जाएगा। इसके अलावा press side key to end calls. दोस्तों आपका किसी का कॉल आ रहा है और आप उसके एंड करना चाहते हो तो आपको सिंपली टच के ऊपर स्क्रीन पे टच करने की जरूरत नहीं है, सिंपली इसको एंड बटन को दबाओगे, लॉक बटन को, तो कॉल एंड हो जाएगा। इसी के अंदर बता देता हूँ, बैक आने के बाद में यहाँ पर आपको दिखने को मिलता है call display while using apps. जैसे कि आप कोई दूसरा ऐप्स यूज कर रहे हो और आपके सामने इस तरीके से कॉल का नोटिफिकेशन आएगा ऊपर, आप चाहते हो कि पूरी स्क्रीन पे आना चाहिए तो यहाँ पर फुल स्क्रीन कर सकते हो, या फिर मिनी पॉपअप यानी कि बिल्कुल छोटा दिखाई देना चाहिए कॉलिंग वगैरह आ रहा है तो मिनी पॉपअप के ऊपर सेट कर सकते हो। और गाइज इसमें काफ़ी कमाल के फीचर्स मिलते हैं दोस्तों, मैं आपको सभी इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ गाइज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। चलिए गाइज अब मैं आपको कमाल की ट्रिक्स बताने वाला हूँ। सिंपली आपको जाना है इसके लिए सेटिंग में। सेटिंग में आने के बाद में यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा वॉलपेपर एंड स्टाइल, इसके ऊपर क्लिक करना है। अब जैसे कि आप देखोगे हम नीचे स्क्रॉल डाउन करते हैं तो यहाँ पर आपको ब्लू कलर देखने को मिलता है। आप इसका कलर चेंज करना चाहते हो तो सिंपली कलर प्लेट के ऊपर क्लिक करना है और इसको ऑन कर देना है। अब आप देखोगे यहाँ पर आपको ब्लू कलर है तो आप इसमें अलग अलग कलर चुन सकते हो। अब आपके स्मार्टफोन में सिंपली इस तरीके से अप्लाई कर देना है। अप्लाई करने के बाद में देखोगे गाइज यहाँ पर एक से दो सेकेंड वेट करना होगा तो फिर आपके सामने इस तरीके का कलर चेंज हो चुका है। यहाँ पर आपको नीचे ये वाले बटन्स देखने को मिलते हैं। आप चाहते हो कि इस बैक बटन को हटाना है तो इस तरीके से जैसे आपको गेस्चर की तरफ करना है तो सिंपली आपको जनरल मैनेजमेंट के ऊपर क्लिक करना है। अब आपके सामने इस तरीके से नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर देखने को मिलता है नेविगेशन बार। तो आप देखने चाहते हो जैसे कि यहाँ पर बैक बटन को इस साइड में करना है लेफ्ट में, तो इसको क्लिक करोगे तो बैक बटन इधर आ जाएगा। इसके अलावा बटन को हटाकर गेस्चर करना चाहते हो तो यहाँ पर स्वाइप गेस्चर के ऊपर क्लिक कर देना है। अब आप देखोगे यहाँ पर बटन हट चुके हैं, इधर से स्लाइड करोगे तो बैक आ जाओगे, इधर से स्लाइड करोगे तो बैक आ जाओगे। इसके अलावा यहाँ पर होम स्क्रीन पे आ सकते हो, यहाँ पर रिसेंट ऐप्स को निकाल सकते हो इस तरीके से। दोस्तों जैसे हम यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करते हैं तो यहाँ पर बहुत सारे नोटिफिकेशन आए हुए रहते हैं, फ़ोन पे के, इंस्टाग्राम के।
तो आप कभी कभार क्या करते हो, एक साथ में क्लियर कर देते हो, फिर आपको एक दिन बाद में, दो दिन बाद में जानना हो कि मुझे फ़ोन पे पर या फिर किसका बैलेंस आया था या इंस्टाग्राम पर किस किस का मैसेज आया था, तो ऐसा जान सकते हो। लेकिन एक सेटिंग ऑन करनी पड़ेगी, नोटिफिकेशन सेटिंग पर जाना है, फिर आपको यहाँ पर सिंपली बैक आना है। बैक आने के बाद में यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी एडवांस सेटिंग, इसके ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पर नोटिफिकेशन हिस्ट्री मिलती है, तो इसको यहाँ से ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद में जैसे ही आप यहाँ पर क्लियर करते हो तो सारे नोटिफिकेशन यहाँ पर आपको शो हो जाएंगे, जैसे इस तरीके से कि कौन सा नोटिफिकेशन कितनी बजे आया था, किस किस ऐप से नोटिफिकेशन आया था। तो है ना दोस्तों कमाल की ट्रिक्स। और दोस्तों यहाँ पर आपको बैटरी के परसेंटेज शो हो रहे हैं, तो आप चाहते हो कि ये बैटरी परसेंटेज शो ना हो, कितना कितनी बैटरी बची है, या फिर तो आप शो कराना चाहते हो तो यहीं पर आपको शो बैटरी परसेंटेज मिल जाता है। इसको ऑफ करोगे तो बैटरी परसेंटेज शो ऑफ हो जाएंगे और ऑन करोगे तो यहाँ पर शो होने लग जाएंगे। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको इस स्मार्टफोन के कमाल के फीचर्स बताने वाला हूँ। सिंपली कैमरा की सेटिंग। तो गाइज जैसे कि आप देख सकते हो इसमें डीएसएलआर वाली अच्छी फोटो क्लिक करना चाहते हो तो यहाँ पर आपको पोर्ट्रेट मोड के ऊपर क्लिक करना है। अब आप यहाँ से बैकग्राउंड में ब्लर को कम ज़्यादा करना चाहते हो तो इस तरीके से बैकग्राउंड में ब्लर कम ज़्यादा कर सकते हो। और इसी के अंदर आपको फन मोड मिल जाता है, जैसे कि आप फोटो के ऊपर यहाँ पर किसी के इमोजी वगैरह लगाना चाहते हो तो इसमें लगा सकते हो। गाइज अब मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, जैसे आप चलते हुए वीडियो शूट कर रहे हो इस स्मार्टफोन में तो यहाँ पर आपको अल्ट्रा स्टेबलाइजेशन मिल जाता है। इसको ऑन करने के बाद में अगर आप चलते हुए दौड़ते हुए वीडियो शूट करोगे तो बिल-, वीडियो बिल्कुल भी हिलेगी नहीं, काफ़ी कमाल की क्वालिटी में आने वाली है। यहाँ पर मोर के अंदर आने के बाद में pro mode, pro video, single take, यहाँ पर मैक्रो कैमरा, बहुत सारे फीचर्स मिल जाते हैं पेनोरमा मोड। तो एक बार यूज करके जरूर देखना, इस स्मार्टफोन का कैमरा बड़ा ही लाजवाब है। तो दोस्तों ये थी इस स्मार्टफोन के कमाल धमाल Hidden Features. और अभी तक हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिएगा। इस मोबाइल को लेकर आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है तो कमेंट करके जरूर बताना। Thank you so much guys.